हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं एएमयू की। तो लोग का क्वेरी है ये बच्चों का कि एएमयू की फ़िज़िकल रिपोर्टिंग कब होगी। तो फ़िज़िकल रिपोर्टिंग एएमयू में नहीं होती है। It is set to be a physical reporting, but physical reporting का जैसे एक डेट एंड टाइम होता है, वैसा कुछ स्केड्यूल टाइप नहीं होता है। बस आपका ये सारा कुछ हो जाता है ना ऑनलाइन, उसके बाद आपकी फ़िज़िकल क्लासेस स्टार्ट हो जाती हैं, यानी कि ऑफलाइन क्लासेस स्टार्ट हो जाती हैं। फिज़िकल रिपोर्टिंग नाम की बस ऐसे ही नाम है उसका, लेकिन कुछ होता नहीं है। तो अब आप पूछोगे कि डॉक्यूमेंट्स कहाँ सबमिट होते हैं, बाकी सारा प्रोसेस जो फिज़िकल रिपोर्टिंग में करना होता है वो कहाँ होता है। तो जब आप क्लासेस लेना स्टार्ट कर देंगे तो आपको आपकी इंटरनली एक नोटिस सर्कुलेट होगा, जो जैसे कि आपको आपको इस रिज़ल्ट का नोटिस नहीं आता कि आपका रिज़ल्ट आ गया, वैसे ही आपका इंटरनल ही नोटिस आएगा। एट से एएमयू एग्ज़ाम कंट्रोलर पे नहीं आएगा, because it is a not a internal website. Jamia internals के लिए नहीं है, वो एक्सटर्नल्स के लिए जो एडमिशन लेना चाहते हैं उनके लिए है, ठीक है। तो वहाँ पर ऐसा नोटिस नहीं आएगा। तो जब आपके पास इंटरनली वो नोटिस आएगा कि अब आपको अपने मार्कशीट्स और जो भी डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड हैं वो आपको इस डेट के विद इन सबमिट करने हैं, तब आपको उनको सबमिट करना होगा। अभी आप वो अपने पास रख सकते हैं क्योंकि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो गया है। हाँ, ये ज़रूर होता है कि जब आप डॉक्यूमेंट्स वो सबमिट नहीं कर पाएंगे तो आपका एडमिशन वो तब भी कैंसिल कर सकते हैं। That's the policy of Jamia and AMU both. अब यहाँ पे हम बात करते हैं कि एएमयू की फ़िज़िकल क्लासेस के बारे में। तो यहाँ पे मेरे पास ये नोटिस है जो कि ब्रिज कोर्स से है। The teaching offline of the bridge course will will start on nineteenth October. Accordingly, all the students admitted for the session 22 and 23 should attend the class as per the timetable. तो अब आप आ, को पता है कि आपके ब्रिज कोर्स की क्लासेस कब से स्टार्ट हो रही हैं, उन्नीस अक्टूबर से। और ये नोटिस जो आपको मिला है, आप कहोगे कि कहाँ से मिला, तो आप अगर ये नोटिस डायरेक्टली उनके वेबसाइट पे नहीं आता है, ये नोटिस आपको नोटिस बोर्ड पे, कंसर्न डिपार्टमेंट के नोटिस बोर्ड पे आपको मिलेगा। जब आप ब्रिज कोर्स डिपार्टमेंट पे जाएंगे, फैकल्टी में जाएंगे, तो वहाँ आपको ये नोटिस मिल जाएगा। इसके अलावा अगर हम नेक्स्ट बात करें तो यहाँ पे एक और नोटिस है जो नेक्स्ट डेट के लिए है, एंड वो है the classes for MA first semester of academic session 2022 and 2023 shall commence from 10th October. The chairperson director are requested to upload the timetable of the classes on the respective web pages. ये ऑलरेडी uh, जो है स्टार्ट हो चुकी हैं और ये फैकल्टी ऑफ सोशल साइंस की क्लासेस की बात कर रही हूँ मैं, एमए की, वो स्टार्ट हो चुकी हैं और उनका टाइम टेबल आप उनकी नोटिस बोर्ड से जाके देख सकते हैं डिपार्टमेंट के।
Okay, so next is, it is hereby informed that classes in University Women's Polytechnic for first semester of diploma courses, that is diploma in computer engineering, electri-, electronics, communication and information technology will commence from 19th October 2022. तो इसके भी आपको पता है इसका रिजल्ट अभी आ चुका है वुमेंस पॉलिटेक्निक का, मतलब डिप्लोमा इन कंप्यूटर, इन सब के डिप्लोमा का भी रिजल्ट आया है इंजीनियरिंग का। तो उन सब की क्लासेस स्टार्ट होने वाली है नाइनटीन्थ अक्टूबर से। So, uh, brace yourself up and attend the classes. That's it for the video. Thank you.